नमस्कार भाई, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Grow Academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। आज हम आप सबको नवीन भाई से मिलवाना चाह रहे हैं। नवीन भाई बादली गांव से हैं और अभी रिसेंटली जो कांस्टेबल की वैकेंसी, जिनमें जो हजार बच्चे, जो टॉप हजार बच्चे ट्रेनिंग कर रहे हैं, उनमें से एक हैं और नवीन ऑफलाइन के Grow Academy के स्टूडेंट हैं और अभी ये ट्रेनिंग से चार दिन की छुट्टियों पर आए हैं और घर जाएंगे और अपने घर वालों के साथ होली मनाएंगे। अब नवीन से जानने की कोशिश करते हैं कि इनकी सक्सेस जर्नी क्या रही। तो नवीन, पहले ये बताइए आप कि भाई जिस दिन आपका रिजल्ट आया उस दिन घर पर क्या माहौल था?
भाई सबसे पहले तो नमस्कार सभी को। जिस दिन मेरा रिजल्ट आया उस दिन घर पे बहुत ही अलग, मतलब बहुत ही खुशी का माहौल था, सभी बहुत खुश थे। मैंने सबसे पहले तो भाई पेरेंट्स को जिन्होंने मुझे इतना सपोर्ट किया उनको धन्यवाद किया। उसके बाद मैंने अपने गुरुजनों को बहुत ही ज़्यादा धन्यवाद किया। बहुत ही अच्छा माहौल था, मतलब सभी खुश थे, चाचा चाची दादी सभी खुश थे भाई।
ठीक है, मुझे याद है जब नवीन का फाइनल Selection हुआ था तो इसकी मेरे पास कॉल भी आई थी, हमने बात भी की थी आपस में। तो नवीन, अभी जैसे आप ट्रेनिंग पर से आए हो तो Training में दोस्तों के बीच क्या कुछ मजाक चल रहा है, प्रेशर महसूस हो रहा है, एंजॉय कर रहे हो ट्रेनिंग को, क्या चल रहा है,
Yes sir. भाई ट्रेनिंग बहुत ही लाइट चल रही है, मतलब बहुत ही अच्छे लोग आए हुए हैं जो Selection लेके आए हैं वो, और बहुत ही सपोर्टिव स्टाफ है वहाँ का। ट्रेनिंग मतलब बहुत अच्छी है, मैं तो इंजॉय कर रहे हैं भाई।
एंजॉय कर रहे हो कुल मिला के?
एक मतलब टाइम मैनेजमेंट बहुत अच्छा है उनका, बहुत ही अच्छा मतलब सपोर्टिव है।
क्या शेड्यूल है ट्रेनिंग का नवीन,
शेड्यूल सर ऐसा है, हमें सुबह साढ़े चार बजे उठा दिया जाता है। उसके बाद हमारा पाँच चालीस पर ग्राउंड होता है, पाँच चालीस से सात बजे तक ग्राउंड होता है। उसके बाद हमें दस मिनट रेडी करने को बोल दिया जाता है परेड ड्रेस में। उसके बाद परेड होती है नौ बजे तक। फिर ब्रेकफास्ट होकर हमारा, उसके बाद हमारी लॉ की क्लासेज चलती हैं दो बजे तक। इसी दौरान हमें लंच दिया जाता है। फिर शाम का ग्राउंड रहता है और आठ बजे अटेंडेंस के बाद हमें फ्री कर दिया जाता है।
खाना कैसा मिल रहा है?
खाना भाई बहुत ही अच्छा है, तीन टाइम आपको खाना प्रोवाइड किया जाता है। बाथरूम की कोई दिक्कत नहीं आएगी, नहाना वहाना बहुत ही अच्छा माहौल है भाई।
अभी जब मैंने ट्रेनिंग की थी तब छुट्टियों की थोड़ी दिक्कत थी, खाना वाना तब भी बहुत अच्छा था, लेकिन अब तो इनकी बहुत मजे हैं भाई। सेकंड सैटरडे संडे को छुट्टी दे रहे हैं, फोर्थ सैटरडे संडे को छुट्टी दे रही है, चार दिन की छुट्टियां लेकर आए हैं। मैंने पूरे ट्रेनिंग पीरियड में चार दिन की सारी छुट्टियां नहीं मिली होगी हमें। तो इनकी ट्रेनिंग भाई उम्मीद से ज़्यादा ही अच्छी चल रही है। ठीक है, जो एक जुलाई को बाकी बचे हुए बच्चे ज्वाइन करेंगे अभी, तो जो अभी जिन्होंने ज्वाइन किया है उनमें से नवीन एक स्टूडेंट है। नवीन, आपने कैसे क्या तैयारी की, थोड़ा बताइए।
सर मैंने सभी को बताना चाहूँ, मैंने दस से ग्यारह महीने तैयारी की। पहले पाँच से छः महीने मैंने जो सिलेबस था वो कवर किया और मैंने अपना सिलेबस ऑफलाइन ही कवर किया क्योंकि मैं ऑफलाइन में ज़्यादा विश्वास रखता हूँ। वो आपका पर्सनल पर्सपेक्टिव है कि आपको जहाँ से जैसा अच्छा फील होता है वहाँ से कर सकते हैं। आप ऑनलाइन Grow Academy पे जुड़ भी सकते हैं, वहाँ पर आपको अच्छी सपोर्ट मिलेगी।
तो उसके बाद मैंने तीन से चार महीने लाइब्रेरी में रह के तैयारी की। मैं रेगुलर मॉक टेस्ट लगाता था, अपने सर से एनालाइज करवाता था। और मुझे भाई जीके में बहुत ज़्यादा दिक्कत थी, तो जीके के लिए भी आप निश्चिंत हो जाइए क्योंकि बहुत ही अच्छी सपोर्ट मिलेगी आपको।
नवीन, क्या स्कोर था आपका एग्जाम में?
स्कोर मेरा बहत्तर स्कोर था और नॉर्मलाइजेशन के बाद पचहत्तर चला गया था। और सब्जेक्ट वाइज बात करें तो मेरे मैथ में चौदह नंबर थे, जो बहुत ही एक अच्छा स्कोर था, क्योंकि मैं जब यहाँ आया तो मैं एक एवरेज स्टूडेंट था। तो मैंने सोमवीर सर से ही भाई तैयारी की तो बहुत अच्छा स्कोर हो गया। उसके बाद रीजनिंग में मेरे पच्चीस में से पच्चीस आए थे, कंप्यूटर में दस में से दस और जीके में मैंने तेईस नंबर स्कोर किए थे, जो भाई मैं कम्प्लीटली अपने मन्नू सर को श्रेय देना चाहूँगा क्योंकि मैं जीके में बहुत डरा हुआ था।
ठीक है, मुझे आज भी याद है भाई, नवीन जब हमारे साथ आया था तो इसका यही कहना था कि सर मैथ तो मेरा फिर भी थोड़ा बहुत ठीक है, लेकिन जीके मेरे बिल्कुल जीरो है, तो स्पेशल मुझे जीके पे ध्यान देना है। तो नवीन को इतना अच्छा टाइम मिला था तैयारी करने का, इसीलिए कि इनको पता था कि वैकेंसी आने वाली है, ये उससे काफ़ी टाइम पहले आ गए थे तैयारी करने के लिए। और मैं आपको याद भी दिला दूं, बीच में वो वैकेंसी पोस्टपोन भी हो गई थी, तो इसलिए इनको अच्छा टाइम मिल गया था। तो मुझे याद है बिल्कुल, क्योंकि हमारे सामने बैठ के नवीन ने तैयारी की है। ये बिल्कुल तैयारी को ना एंजॉय करता था, कभी ऐसा महसूस ही नहीं होता था कि ये तैयारी कर रहा है, क्योंकि एक तो टाइम बहुत अच्छा है। तो आप सबको भी मैं यही कहना चाहूंगा कि जो एग्जाम आपका पास में है, आप उसके अकॉर्डिंग जो भी सिलेबस लेते हो, जो भी बैच लेते हो, वो इस तरीके से सिलेक्ट करें कि आप उसी बैच से, उसी सिलेबस से आने वाले दो तीन एग्जाम को और टारगेट कर पाए। क्योंकि एक बार एक प्लेटफॉर्म पर विश्वास कीजिए, एक कोर्स पर विश्वास कीजिए, उसके बाद बुक्स वगैरह की हेल्प लेकर आप तैयारी करना स्टार्ट कीजिए और टारगेट एक से ही दो तीन आप डिसाइड कीजिए, ताकि आपको भी अच्छा समय मिल पाए आगे जो वैकेंसी उसके लिए, और जो पास में उसके लिए थोड़ा बहुत रह भी जाए तो आप उसको अगली बार आराम से कवर कर पाओ। तो नवीन, मेनली बेसिकली क्या है कि जैसे आप बच्चों को क्या कहना चाहोगे कि इनको किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए?
भाई अपनी स्ट्रेटजी होनी चाहिए, क्योंकि मैं अपनी पर्सनली बताऊं तो मैं अल्टरनेट डेज में तैयारी करता था। मंडे को भाई मैं मैथ करता था, मैथ रीजनिंग लॉजिकल सब्जेक्ट जो हैं। ट्यूसडे को मैं जीके या जो रीडिंग वाले सब्जेक्ट है वो करता था, और वीक के एक लास्ट में मैं एक मॉक टेस्ट लगाता था। उसका एनालाइज भाई मैं पर्सनली सर से फेस टू फेस करवाता था, क्योंकि उसमें क्या है आपको आपकी कमियां, मुझे अगले हफ्ते के लिए क्या पढ़ना है। और सबसे पहले आप एक छोटे छोटे टारगेट टॉपिक वाइज डिसाइड करें, जिससे आपको एक थोड़े समय के बाद चलने के बाद आपको ये भी लगेगा कि मेरा सिलेबस भी हो रहा है और मेरे नंबर भी बनने शुरू हो गए हैं।
ठीक है, यानी आराम से एक बार अपना सिलेबस कवर कीजिए, उसके बाद आप लाइब्रेरी में या घर पे बैठकर तैयारी कर सकते हैं, उसका वो रखिए। टाइम टेबल क्या रहता था?
टाइम टेबल मेरा जब कोचिंग लेता था तो मैं दिन में तो भाई मैं कोचिंग ही लेता था, उसके बाद शाम को जो जितना दिन में काम हुआ है आप उसी पे काम करें तो वो अच्छा, उसी की प्रैक्टिस करें बुक से। और लाइब्रेरी में मेरा टाइम टेबल नौ से लेकर एक बजे तक मैं पढ़ता था, फिर लंच करता और फिर मैं साढ़े चार पाँच बजे तक पढ़ता था, फिर घर चला जाता और दो घंटे तीन घंटे मैं रात को भी टाइम निकालता था। तो आप इससे एक दस ग्यारह महीने में बहुत ही अच्छा आप Selection पा सकते हैं।
देखो Selection में टाइम लगता है भाई, ये मतलब कोई वो अलादीन का चिराग टाइप में नहीं होता, थोड़ा समय लगता है। बहुत ब्रिलियंट जो स्टूडेंट होता है वो तीन महीने चार महीने में Selection ले सकता है, और ज़्यादा ब्रिलियंट है तो दो महीने में भी ले लेगा, लेकिन वो तब है जब वैकेंसी बहुत ज़्यादा आई हो। तो तैयारी को हमेशा ऐसे मैनेज कीजिए कि एक के साथ साथ आपकी दो तीन तैयारी भी साथ में होती चले। जहां तक मुझे इसका याद है, मैंने बताया ये तैयारी को बिल्कुल इंजॉय करता था, तैयारी आराम से करता था, बहुत प्रेशर नहीं लेता था, मॉक टेस्ट वगैरह लगाता रहता था, लगातार टच में रहता था, पूछता रहता था। तो एक बात और इसकी ये रहती थी कि लाइब्रेरी वगैरह में जब जाते थे नवीन, तो लड़कियों से कितनी बातचीत रहती थी?
सर लड़कियों से तो बस बातचीत इतनी ही रहती थी कि मुझे कोई अपना टॉपिक है वो कवर करना है, बस इतना ही वो था, क्योंकि आप अगर उस उसमें चले जाओगे तो आपकी तैयारी करने के लिए आपको टाइम नहीं मिलेगा।
ये बात पूछनी जरूरी है क्योंकि एक दो बच्चा है जो खासकर इधर उधर की बातचीत करने में थोड़ा सा टारगेट से खिसक गया, वो भी Selection ले सकता था। तो वो बच्चे जो लाइब्रेरी वगैरह में तैयारी करें तो थोड़ा इन सब चीज़ों से बचना चाहिए, कंसंट्रेशन रह के अपने टारगेट पर ही हमें फोकस करना चाहिए। तो नवीन अब चार दिन की बाद, चार दिन की छुट्टियां मिली है, होली के बाद ये घर जाएगा तो एक अलग ही माहौल इसको वहां भी मिलेगा, क्योंकि भाई Selection लेकर बच्चा ट्रेनिंग करके तो नहीं, लेकिन छुट्टियां भी आता तो वो उतना ही इंजॉय की बात होती है। तो नवीन का एक छोटा भाई भी है, वो भी तैयारी कर रहा है। सर उस नवीन उसकी कैसे तैयारी करा रहे हो आप?
भाई उसकी तैयारी में बिल्कुल जैसे मैंने अपनी तैयारी की थी, पहले सिलेबस करने के लिए बोल रखा, मैं मैं उसका मॉक भी लगवाता हूँ, उसको एनालाइज भी करवाने में मदद करता हूँ, और कौन से सब्जेक्ट उसको पढ़ने चाहिए, कौन से टॉपिक पढ़ने चाहिए, ये आपको पता होना बहुत ही ज़रूरी है। ये आप अपने कोई बड़े भाई हैं जो इस फील्ड में पहले से, या कोई आपके टीचर है जिनसे आपका बहुत ही अच्छा वो है, तो उनसे आप रेगुलर बेसिस पे डिस्कस करते रहेंगे तो आपको पता रहता रहेगा।
बेसिकली बात यह है भाई कि कोचिंग से ज़्यादा इंपॉर्टेंट गाइडेंस है। अगर आप गाइडेंस अच्छी ले लेते हैं तो उसके बाद चीज़ें आपके लिए और ज़्यादा आसान हो जाती है। तो अपनी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग अपनी चीज़ें डिसाइड कीजिए और उसके बाद ही तैयारी आप ऐसे जुट जाइए और मेहनत में लगे रहिए। मूल मंत्र वही है भाई, ईमानदारी से मेहनत कीजिए, माँ बाप का कहना मानिए और लगातार अपनी कमियों पर काम कीजिए। जैसे जैसे बच्चे ट्रेनिंग से आते रहेंगे हम आपसे मिलवाते रहेंगे। एक दो कमेंट भी हमें आते थे कि सर आप रिव्यू तो बहुत डालते थे delhi police का, आपने रिजल्ट नहीं डाला, आपने फोटो नहीं डाला। हम आपको फिजिकल बच्चों को बुलाएंगे और टाइम टू टाइम आपको अपडेट करते रहेंगे कि भाई अब जो भी खासियत है, सबका अपना अपना अलग चीज होती है तैयारी करने की, लेकिन जो भी बच्चा सेलेक्ट होता है ना वो अपने आप में खास होता है। कुछ ना कुछ चीज उसमें ऐसी होती है जो अनसेलेक्टेड बच्चे में नहीं होती है। तो उन चीजों को कैच कीजिए और उसके अकॉर्डिंग तैयारी स्टार्ट कीजिए। Grow Academy के साथ जुड़ने के लिए आप सभी का एक बार फिर से हृदय की अनंत गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद।